हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। मेरा नाम अंकित वर्मा है और आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। आज के लेक्चर में हम लोग इंटरफेरोमेट्री के पार्ट टू को पढ़ेंगे। इससे जो पिछला लेक्चर था, जो कि लेक्चर नंबर ट्वेंटी वन था, उसमें हमने बेसिक्स ऑफ इंटरफेरोमेट्री पढ़ा था। एक तरह से क्लास इलेवेंथ की या ट्वेल्थ की बेसिक्स को हमने पढ़ा था इसमें, लाइट के बेसिक्स को, ठीक है। हाइजेंस प्रिंसिपल को हमने पढ़ा था, वेवलेंथ वगैरह को हमने पढ़ा था, इसकी क्या होती है वेवलेंथ और डार्क फ्रिंज और ब्राइट फ्रिंज कब बनती है। तो लेक्चर के एंड में, ये तो लेक्चर नंबर ट्वेंटी टू है, लेक्चर के एंड में मैंने आपको बताया था कि जब पाथ डिफरेंस कितना हो, लैम्डा बाय टू हो, तब हमारी डार्क फ्रिंज बनती है या डार्क बैंड बनता है। इतना हमारा डिस्कशन हुआ था, या इसको ऐसा ही बोल सकते हैं कि एक तरह से फेज आउट कंडीशन थी जो ये बनती है और जीरो इंटेंसिटी की बनती है, जीरो, इसको डार्क बैंड बोलते हैं। और एक तरह से इसको डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मैंने आपको बताया था। पिछला लेक्चर आपको देखना पड़ेगा, अगर इतना आपको आता है तो आप आगे बढ़ सकते हैं इसमें, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने हमें बताया था। अब इसी तरीके से आज का जो हमारा लेक्चर होगा, हम OPTICAL FLATS को पढ़ेंगे कि इंटरफेरेंस बैंड्स OPTICAL FLAT से कैसे बनती है, ठीक है। सो हेडिंग आप डाल सकते हैं अपने नोट्स में, interference band using OPTICAL FLAT, band नहीं फ्लैट, ठीक है। तो ये भी एक तरह से इंटरफेरेंस फ्रिंज बनाने का एक तरीका है, ठीक है। तो OPTICAL FLAT बेसिकली है क्या? एक ये डिस्क है ग्लास की या क्वार्ट्ज के मटेरियल की। तो बेसिकली OPTICAL FLAT क्या एक डिस्क है, कौन से मटेरियल की, या तो ग्लास की होती है या क्वार्ट्ज की मटेरियल की होती है, ओके। और इसका जो सरफेस होता है उसको थोड़ा सा हम क्या करके रखते हैं, पॉलिश्ड करके रखते हैं। इसका जो सरफेस होता है वो कैसा होता है, पॉलिश्ड होता है, ठीक है, और फ्लैट होता है। इसकी जो सरफेस फिनिश है एक तरह से फ्यू माइक्रोन्स में होती है, बहुत ज़्यादा सरफेस फिनिश इसकी हाई होती है, याद रखना, ठीक है। तो ऑब्वियसली अब इसको थोड़ा सा और पढ़ते हैं हम इसको डिटेल में कि इसका जो रेंज आती है, ऐसा क्वेश्चन आया हुआ भी है, एसएससी में भी ये क्वेश्चन आया कि ये जो OPTICAL FLAT आती है कितने टाइप की आती है। तो ये 25 एम एम से 300 एम एम डाया तक की आती है, अलग-अलग आती है, ठीक है। और उसका जो थिकनेस होती है, जो इसकी मोटाई होती है, एक तरह से OPTICAL FLAT की जो थिकनेस होती है वो होती है लगभग वन सिक्स्थ ऑफ डायमीटर। इस बात को भी आप अपने नोट्स में नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली बिना लाइट के तो यहाँ भी काम नहीं होगा, तो लाइट तो हमें डालनी ही पड़ेगी इंटरफेरेंस के लिए, तो monochromatic light, coherent source of light तो चाहिए ही चाहिए। क्लियर। अच्छा, तो ये जैसे मैं बता रहा हूँ OPTICAL FLAT, कुछ रह गया तो बैक करके आप देख सकते हैं। OPTICAL FLAT ये भी जैसे मैंने बताया टाइप ए और टाइप बी, दो टाइप की आती है ये मार्केट में। तो इसमें टाइप ए वाले में क्या होता है, सिंगल फ्लैट सरफेस होता है। इसमें क्या होता है, सिंगल फ्लैट सरफेस, जो टाइप ए की आती है, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा प्रिसीजन मेजरिंग जो सरफेस है उनके लिए, जस्ट लाइक स्लिप गेजेस या जो जिससे आप मेजर ही करते हैं, मेजरिंग टेबल जिसे बोलते हैं, उसके मतलब टेस्टिंग के लिए काम आती है। बेसिकली उसकी फ्लैटनेस को चेक करने के काम आती है, ठीक है। तो किस चीज़ को, प्रिसीजन मेजरिंग सरफेस के लिए टाइप ए, मतलब ज़्यादा एक्यूरेट कौन है, मेरा कहने का मतलब ये है। तो ये क्वेश्चन आपसे आज पूछ सकते हैं इसमें। और जो टाइप बी की OPTICAL FLAT होती है, इसके दोनों सरफेस वर्किंग होते हैं और पैरेलल होते हैं एक दूसरे के, ठीक है। जस्ट लाइक किन के लिए काम आती है कि जैसे लाइक माइक्रोमीटर की फ्लैटनेस को चेक करने के लिए, एनविल्स होते हैं उसको इस टाइप के चेक करने के, उनका जो फ्लैटनेस है और उनकी पैरेललिज्म, क्या चीज़ को नापते हैं, फ्लैटनेस एंड पैरेललिज्म, ठीक है। बहुत ही मतलब मैं संक्षेप में आपको बता रहा हूँ, मेन मेन पॉइंट्स जो भी आपको नोट कराना है आप साथ में नोट कर सकते हैं, इससे बाहर आपके पेपर में नहीं आएगा। आप क्वेश्चन करके देखिएगा, आपको आइडिया लग जाएगा। सभी के सभी क्वेश्चंस होंगे, ऑब्जेक्ट, अ, न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन भी होंगे आपसे, थियोरेटिकल क्वेश्चन भी सभी के सभी होंगे, आई ई एस मेंस तक के क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे अब, ठीक है। इससे बड़ा तो कोई एग्जाम ही नहीं, हम उसी लेवल से पढ़ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ये थे दो टाइप के जो मार्केट में था, टाइप ए टाइप बी। अब इनकी अगर मैं बात करूं, इनका जो डेजिग्नेशन होता है वो कैसे होता है, इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से भी इनका होता है, तो उसको बोलते हैं इंडियन स्टैंडर्ड 5440 कोड है इसका, ठीक है। तो ये जो इसके हिसाब से इंडियन स्टैंडर्ड 5440 के हिसाब से दो ग्रेड होते हैं, ठीक है। तो ये एक होता है इसका ग्रेड 1 और दूसरा होता है इसमें ग्रेड 2। इसकी जो फ्लैटनेस होती है पॉइंट, इसलिए मैं बता रहा था 0.05 माइक्रोन होती है, और इसकी होती है ग्रेड 2 की 0.10 माइक्रोन। तो ये है इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से, क्लियर। और वो है जो मार्केट में आ रहा है, ये इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से, I S के हिसाब से है जी, ठीक है। अब इनका डेजिग्नेशन हम लोग कैसे करते हैं, कैसे दिखाया जाता है इसको, कैसे लिखा होता है मार्केट में, या सिंपली मार्केट छोड़ो क्वेश्चन में क्या होगा। तो OPTICAL FLAT को जैसे कि ग्रेड 1 टाइप ए की है, देखो ध्यान से, ग्रेड 1 टाइप ए, और उसका जो डायमीटर है मान लो 250 एम एम है, तो इसको कैसे लिखते हैं हम लोग, मैं आपको बता दूं। OPTICAL FLAT वन ए इस तरह से, ठीक है, टू फाइव, उसके बाद लगा देंगे I S five four four zero. समझ आई मेरी बात? इस तरह से हम लोग इसको करते हैं। जो ग्रेड टू की और टाइप बी की होती है उनमें जो अगर थिकनेस आपको दिया हो, मान लो type, grade two type B, और उसमें थिकनेस दिया हो कि भाई उसकी ये मान लो one point two five M M thickness दी है, थिकनेस दी है इतनी, तो इसको कैसे डेजिग्नेट करोगे? सेकंड, इस तरह से करना है। सेकंड में फर्स्ट को इस तरह से करा था हमने, ग्रेड फर्स्ट और ग्रेड सेकंड में, सेकंड में यहाँ पर ग्रेड टू भी लिखेंगे, फिर इसकी थिकनेस आ जाएगी ऐसे, फिर I S five four zero. अगर इस तरह से दिया होगा थिकनेस के हिसाब से तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। क्लियर है जी? अच्छा, कई बार ये क्वेश्चन भी इसमें बन सकता है कि इसके ऊपर एक कोटिंग करके रखते हैं, इसकी सरफेस जो चमकदार रहे, टाइटेनियम ऑक्साइड की इसमें एक थिन फिल्म लगा के रखते हैं जो कि लाइट का लॉस नहीं होने देती है, हमें मतलब क्लियरर बैंड्स मिलते हैं, रिफ्लेक्शन के कारण लाइट का लॉस नहीं होता है। क्लियर है जी? तो बेसिकली फ्लैटनेस के लिए काम आएगा ये। तो जो OPTICAL FLAT होती है किसके लिए काम आ रही है? टेस्टिंग ऑफ फ्लैट सरफेस को। अब मान लेते हैं कोई भी केस है, OPTICAL FLAT आपने किसी वर्क पीस के ऊपर रखी है, ठीक है, और उसकी फ्लैटनेस और उस वर्क पीस की आपको फ्लैटनेस को चेक करना है, ठीक है। कैसे मैं बता रहा हूँ, जैसे मान लीजिए ये कोई वर्क पीस है आपका, और इस वर्क पीस का जो सरफेस है ना, मान लेते हैं कि थोड़ा बहुत फॉरेन मटेरियल गंदगी आने की वजह से या कॉन्वेक्स है ये सरफेस या कॉन्केव हो गया थोड़ा सा सरफेस, अगर आप इसे कॉन OPTICAL FLAT रखिए, बहुत जूम करके मैं आपको एक तरह से दिखा रहा हूँ ये बॉडी, ये जो OPTICAL FLAT थी सिलेंड्रिकल शेप की, वो आपको ऐसे किसी ना किसी पर्टिकुलर एंगल थीटा पे दिखेगी। अब क्यों है इसका वजह से क्या रीज़न है, मान लेते हैं कोई ना कोई मटेरियल इसके ऊपर पड़ा तो थोड़ी सी ये उठ गई है कुछ एंगल थीटा से, हम इसकी फ्लैटनेस को चेक कर रहे हैं। अब क्यों बैंड्स बने, अब मेरे को तो वो बनाना है ना, बैंड्स बना के दिखानी है इसमें, है ना जी। तो जी कुछ ना कुछ एंगल थीटा इसमें मान लेते हैं कि इस पर टच नहीं हो पाया, इंटीमेट कॉन्टैक्ट नहीं हो पाया और किसी ना किसी एंगल थीटा पे रेस्ट कर रहा है। तो क्योंकि ये इस पर पूरा पूरा नहीं सेट हो पाया, तब अब क्या होगा, यहाँ पर इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, मतलब अब इस पर हम क्या डालेंगे, मोनोक्रोमेटिक लाइट डालेंगे। कौन सी लाइट डाली हमने, ये मैंने पिछले लेक्चर में बता दिया था, मोनोक्रोमेटिक का मतलब क्या है, कोहेरेंट का मतलब बहुत अच्छे से मैंने बताया था, ठीक है। तो अब क्या होगा, अगर हम यहाँ पर देखें, अगर मैं यहाँ पर बनाऊँ इसको, तो क्योंकि यहाँ पर आपने मोनोक्रोमेटिक लाइट डाली और ये OPTICAL FLAT है, तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ क्या होगा, आपको इंटरफेरेंस का सीन मिलेगा, ठीक है। अब क्यों मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसके लिए तो मैं आपको पूरा पूरा इसका एग्जैजरेटेड मतलब पूरा बड़ा सा बना के दिखाऊँगा इसमें, बट बैंड कैसे मिलेगी बस अभी के लिए तो मैं आपको यहाँ पर अभी बताता हूँ कि अगर आप इस OPTICAL FLAT वाले को, अगर इसका बेसिकली मैं अगर मैं इतने से को ही डायग्राम बनाता हूँ, बस इतना बनाया मैंने हाफ पोर्शन, पूरे की अभी जगह नहीं मिल रही इसमें, तो इसके अंदर इस टाइप के ये डार्क वाला हिस्सा है जिसको मैंने हैश कर दिया, ठीक है जी। इस तरह की आपको जो इसका जो सरफेस है, जो इंटरफेरेंस ऑफ लाइट रेस से हुआ, रिफ्लेक्ट हुआ, कहाँ से रिफ्लेक्ट हुआ, इसके बॉटम सरफेस से, ठीक है, और वर्क पीस के टॉप सरफेस से, वो भी मैं आगे दिखाऊँगा, ठीक है। और ये कौन सा मीडियम है, एयर है। तो इसका अगर आप टॉप व्यू अगर यहाँ से देख रहे हो तो आपको ऐसी व्यू इस तरह का बैंड मिलेगा। ये जो ब्लैक या डार्क बोलूँगा मैं यहाँ पर, तो इसको बोलेंगे डार्क फ्रिंज, है ना जी। और, और क्या है इसके अंदर समझने वाली बात है कि ये जो डिस्टेंस, अब इस बॉल सी जो ये बनी है ना, इसका जो सरफेस है बेसिकली इसका ऐसे सरफेस बना है, मैं यहाँ बना के दिखाया ताकि और अच्छे से आपको समझ में आए ये चीज़, ठीक है। तो मैंने जस्ट इसके ऊपर ही ले गया था, इस वजह से ऐसा लग रहा होगा, तो है ना, इस तरह से आगे भी इस तरह से बनता रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से अब एक बात समझने की इसमें है, अगर मैं इस थिकनेस को बी मान लूँ और ए को क्या मानूं मैं, जहाँ से ये स्टार्ट हुआ था और अगला जो स्टार्ट हुआ इसको बोलते हैं मीन स्पेसिंग। तो ये जो बी है, बी को पता क्या बोलते हैं, बी क्या चीज़ है हमारी, बैंड को, जो आपकी डार्क बैंड है, जो उसका कर्वेचर है जो वर्क पीस का, उसको दिखा रहे हैं कि वर्क पीस में कुछ ना कुछ कर्वेचर जो है उसको दिखा रहे हैं डार्क बैंड, ठीक है। और जो मीन स्पेसिंग है, मतलब जहाँ से शुरुआत हुआ पहले वाले बैंड की और जो यहाँ पर अगला जो डार्क बैंड स्टार्ट हुआ यहाँ से, इसको बोलते हैं हम लोग ए डिस्टेंस। तो हम लोग यहाँ से एक ये चीज़ बता देते हैं कि कोई भी सरफेस कितने परसेंट कॉन्वेक्स है या कितने परसेंट कॉन्केव है। तो एक्स क्या होता है, बी अपॉन ए, और कितना ओवर डायमीटर डी, कितना डायमीटर था इसका पूरा पूरा डी था।
तो इससे क्या पता लग जाएगा, अगर आप इसको सीधा सीधा आप यहाँ से निकाल लोगे एक्स, आपको ये पता लगेगा कितना अमाउंट है कॉन्वेक्स या कॉन्केव। वो तो चलो फिंगरप्रिंट टेस्ट होता है, इसमें कुछ आगे इतना भी डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये है कि आप यहाँ से ये बता दो कि इस, इस थिकनेस को अगर आपने कैलकुलेट कर लिया, ये आपकी वैल्यू कैसे आएगी वो बाद में देखेंगे, बट अगर आप बी अपॉन ए निकाल दोगे ये थिकनेस को, तो यहाँ से आपको पता कर पाओगे कि कितनी वो है, कितना कॉन्वेक्स है कोई सरफेस, कितना कॉन्केव है। क्लियर है जी? तो इस तरीके से हम लोग इसमें करते हैं। अच्छा, अब दूसरी बात यहाँ पर क्या आती है कि मान लो आपको यहाँ पर वेवलेंथ तो पता ही है भाई कौन सी लाइट यूज़ करोगे, तो आपको उसकी वेवलेंथ तो पता ही है, है ना, जो भी लाइट का इस्तेमाल करेंगे उसकी वेवलेंथ हमें पता ही है। वेवलेंथ क्या है, नॉन है, है ना। तो ये वेवलेंथ का क्या काम आएगा ये अब आप आगे देखना, उसमें ज़्यादा समझ, बट यहाँ से आप समझ गए होंगे कि ये लैम, ये वाला थिकनेस और ये वाली थिकनेस का क्या काम है, कॉन्वेक्सिटी को बताएगा कि कौन की सरफेस कितना, अगर प्लेन होता तो ये नहीं बनते ना, मेरी बात समझ गए होंगे आप इस चीज़ को। अब देखो मैं इसको थोड़ा सा अब जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस को थोड़ा सा बना के दिखा, तो इसमें अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं एक कंसेप्ट आपको यहाँ पर पहले बताता हूँ। वो क्या है, जब एक्सपेरिमेंट में जो पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया भी था, डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट भी उसको बोलते, दो स्लिट्स हमने बनाई थी। तो पाथ डिफरेंस क्या चीज़ थी उस चीज़ को मैं ज़रा सा जल्दी से बताऊंगा, क्योंकि ताकि आगे का पॉइंट हमारा समझ आए। और गेट में दो नंबर का क्वेश्चन भी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा इसी सेम कंसेप्ट पे। तो ये एस वन है और ये एस टू है। इन ये हमारा जो पैटर्न यहाँ पर बनता है, स्क्रीन है एक तरह से ये, ठीक है। तो होता क्या है कि यहाँ से अगर पाथ डिफरेंस, जैसे मैंने पहले ही बताया था हाइजेन प्रिंसिपल, अगर दोनों के दोनों पाथ सेम रहेगा तो आपको यहाँ पर सेंटर में ब्राइट फ्रिंज मिलेगी ओ पॉइंट पे। लेकिन अगर मैं इस ए पॉइंट पे यहाँ पर कंसिडर करूँ और ये और ये पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो होता क्या है, यहाँ पर आपको डार्क फ्रिंज मिलेगी, ये मैं अभी बता ही चुका हूँ आपको क्यों मिलेगी, बट इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू मैं बताना चाह रहा था कि जब पाथ डिफरेंस आपको कुछ ना कुछ पाथ डिफरेंस रहा, क्योंकि हमें पता है कि भाई एस टू ए बड़ा है एस वन ए से, यहाँ पर देख लो चाहे, तो कुछ ना कुछ पाथ डिफरेंस कितना है वो देखेंगे, मान लेते हैं डेल्टा है path difference. So path difference जो मैक्सिमम होता है या कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए इस एक्सपेरिमेंट के हिसाब से जो मैं आपको बताऊं वो होता है एन लैम्डा के बराबर, ये आपने याद रखना है, एन की वैल्यू zero one two three four. और जो डेल्टा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए वो है आपने याद रखना है lambda by four, lambda by four path difference.
ठीक है, तो अब मुझे अगर इस बात से समझने के लिए क्या करते हैं हम लोग, हमें निकालना है अब दो, ये इन दोनों फ्रिंज की स्पेसिंग निकालनी है। बेसिकली मैं अगर मैं बात करूँ फ्रिंज की जो थिकनेस है उसको निकालने की कोशिश करते हैं। सो ये है क्या, फ्रिंज की स्पेसिंग है क्या? मतलब एक ब्राइट और एक डार्क के बीच की डिस्टेंस ही तो है ये, ये कंसेक्यूटिव जो फ्रिंज बन रहे उसके बीच की दूरी ही तो है ये। क्लियर? अच्छा, पाथ डिफरेंस डेल्टा अगर मैं आपको कहूँगा, वो मैं पूरा पूरा तो प्रूव नहीं कराऊँगा, वो यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट आपको देखना पड़ेगा क्या आएगा। तो यहाँ से जो डेल्टा की वैल्यू आती है, जो पाथ डिफरेंस आता है बेसिकली, ये जो वो कितना आता है यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से, Y D by D. D क्या होता है, ये कैपिटल डी क्या होता है, स्लिट्स या जो स्लिट्स हैं और जो स्क्रीन है उसके बीच की दूरी है ये। वाई क्या है, इन दोनों के बीच की दूरी है, जहां पर एक ब्राइट बना एक बार डार्क बना। समझ गए आप मेरी बात को, शायद समझ गए होंगे, ठीक है। और डी क्या है, छोटा डी क्या है, दोनों स्लिट्स के बीच की दूरी है जो, ये छोटा डी है। क्लियर, याद आ गया होगा आपको। ये बताना मेरा इसलिए जरूरी क्योंकि गेट में इसमें दो नंबर का क्वेश्चन आया है, इसलिए बता रहा हूँ। सो, आ, मतलब अब अगर मान लो, जैसे अभी हम मैंने आपको बताया दो कंसेक्यूटिव स्पेसिंग, मतलब एक कंसेक्यूटिव निकालो मान लो वाई एन और वाई एन माइनस वन, इन दोनों के बीच की अगर दूरी अगर मैं निकालूं, है ना, एक ब्राइट और एक डार्क, तो वही तो फ्रिंज स्पेसिंग आ जाएगी, दोनों के बीच की कितनी दूरी है। सो बेसिकली हमने करना क्या है, यहाँ पर हमने आ, हमें पता है कि इसका जो फॉर्मूला होता है, y का फॉर्मूला यहाँ से क्या आ जाएगा, यानी कि delta D by small D आ जाएगा। पाथ डिफरेंस यहाँ से देखिए y की वैल्यू यही आएगी। क्लियर है मेरी बात, ठीक है। अब अगर आप देखो n minus one, अब अगर आप यहाँ से निकालो वाई एन, तो इसकी कंस्ट्रक्टिव वाले के लिए क्या होती है वैल्यू, ये कंस्ट्रक्टिव की बात करूँगा मैं, मैक्सिमम या ऐसा कह लो मैक्सिमम पाथ डिफरेंस की बात करें अगर हम, सो ये होगी n lambda into D by D minus n, इससे कंसेक्यूटिव वाली इससे पहले वाले की क्या होगी, यही होगी, एन माइनस वन ही होगी। तो ये माइनस माइनस जाके प्लस हो जाएगा, और ये जो फ्रिंज स्पेसिंग जो हमारी एक्स जिससे डिनोट करेंगे हम फ्रिंज स्पेसिंग को, उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, लैम्डा डी बाई डी। ये मैंने बस, चाहे आप इसको याद रखना चाहो याद रख लो, ये मैंने पूरा पूरा तरीका बताया कैसे ये आता है फ्रिंज स्पेसिंग निकालने का तरीका। और ये यहाँ से हमें ये भी पता लगता है जो फ्रिंज स्पेसिंग होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लैम्डा होती है।
आप देखना 2016 में, आप करके देखना क्वेश्चन देखना, अभी मेरे पास क्वेश्चन नहीं है, तो 2016 में इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आया दो नंबर का। ओके, तो है तो ये ट्वेल्थ वाला टॉपिक है ना, लेकिन अब क्या करें, आया है क्वेश्चन तो क्या कर सकते हैं, करना पड़ता है। ठीक है, अब मैं आपको बताऊंगा ये जो पाथ डिफरेंस वाला सीन है ये कैसे आता है, ये थोड़ा जूम करके भी हम देखेंगे बैंड्स बनेंगे कैसे। ठीक है, उस चीज़ को हम लोग देखते हैं। अभी हमने ये तो देख लिया कि यार कुछ ना कुछ एंगल पे रहता है तो इस तरह से हमें फ्रिंजेस मिलेगी और उसकी मीन स्पेसिंग वगैरह भी हमने देख ली थी। बट अब इसका बेसिकली हम प्रिंसिपल कैसे देखेंगे, कैसे इसको बनाएंगे, रिफ्लेक्टिंग सरफेस को बना के मैं दिखाता हूँ आपको, और बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से समझिएगा इसको। मान लेते हैं ये हमारी ऑप्टिकल फ्लैट है और इसके ऊपर हमने जो सरफेस है, जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, रख दिया। क्लियर है। और ये कुछ ना कुछ एंगल थीटा बना रहा है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ क्यों बनाता है। ठीक है, अब थोड़ा सा ध्यान फोकस होकर आपको यहाँ पर देना पड़ेगा कि जब यहाँ पर लाइट सोर्स, जो हमारी मोनोक्रोमेटिक लाइट है, यहाँ पर पड़ती है इसके ऊपर आके, तो कुछ पार्ट से तो यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाता है और कुछ पार्ट से यहाँ से रिफ्लेक्ट होता है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान फोकस होके सुनना पड़ेगा आपको कि यहाँ पर कि कुछ ना कुछ यहाँ पर अब डिफरेंस आएगा पाथ में। कि इस पॉइंट को मैं ए मान लूँ, इसको बी और इसको सी मान लेता हूँ, ऐसा ही है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो पॉइंट मैंने बनाई, यहाँ पर आपकी आंखें आपने मान लो लगा दी है, यहाँ पर, यहाँ से देख रहे हैं। सो हो क्या रहा है बेसिकली कि जो वेव है हमारी ये रिफ्लेक्ट हो रही है दो जगह से, और ये जो मोटे मोटे दो पॉइंट्स बन रहे हैं ये, ठीक है, और यहाँ पर अगर आप देखोगे ऊपर से तो यहाँ पर इस पॉइंट को x मान लो, इसको y मान लो, इन दो पॉइंट से ये दो अलग-अलग पॉइंट दिखाई देंगे आपको, चाहे ये किसी इंस्ट्रूमेंट से लगा के देखो, चाहे आंखों से लगा के देखो, दो, जो रे बाहर निकलेगी वो दो पॉइंट से निकली देगी। और क्यों? क्योंकि इनका कुछ ना कुछ क्या है, पाथ डिफरेंस है। क्या है इनका कुछ ना कुछ पाथ में क्या है, डिफरेंस है, स्लाइट डिफरेंस है लेकिन है डिफरेंस कुछ ना कुछ। ठीक है, कितना है वो देखेंगे बाद में, और कैसे इसको निकालते हैं वो भी देखेंगे हम लोग। सो ये हमारा ए बी सी, ये क्या है, पाथ डिफरेंस है।
अब ऐसी ही ये सेम इधर भी बनेगा, एक ही जगह पे थोड़ा पड़ेगा, पूरी पूरी लेंथ पे पड़ता है ये, ठीक है जी, ऐसे ही पड़ेगा ये। इसको थोड़ा सा और लंबा बना लेता हूँ मैं, ठीक है, कुछ इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होगा और कुछ इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होता रहेगा और ये बढ़ता रहेगा, ठीक है। इस पॉइंट को मैं डी मान लेता हूँ, इसको ई और इसको एफ मान लेते हैं, ठीक है। सो कई, तो इस बार पाथ डिफरेंस क्या है, डी ई एफ है, ओके। तो हम लोगों ने इसका बेसिकली प्रिंसिपल क्या है, जो हमने लाइट यूज़ करी है, हमने पढ़ा क्या है अब तक यहाँ पर। अभी जैसे पिछले डिस्कशन हमने क्या किया था कि हर पाई बाय टू के पाथ डिफरेंस के बाद या पाई बाय टू का जब पाथ डिफरेंस था तब डार्क फ्रिंज बन रही थी, या हर एक pi by two path difference के बाद डार्क और ब्राइट फ्रिंज, वाइट फ्रिंज हमें मिलती है पूरी पूरी स्क्रीन पे, है ना। तो अब इस केस में पाथ डिफरेंस कितना है, अगर इसको दो टुकड़ों में तोड़ोगे, A B plus B C के रूप में टूटेगा। सो अगर लैम्डा क्या होता है, वेवलेंथ है ना, तो डार्क बैंड जो हमारी बनती है जब, जब ये पूरा पाथ डिफरेंस, ध्यान समझिएगा, ए बी सी की जो लेंथ है वो कितनी है, पाई लैम्डा बाय टू। सो अगर मैं इसमें सिर्फ बी सी की लेंथ निकालना चाहूँ, ये कितनी होगी, लैम्डा बाय फोर। कितना होगा, लैम्डा बाय फोर। अब इसी तरीके से अगर आप डी ई एफ वाले पोर्शन पे देखोगे तो इसी तरह से दो जगह पे स्प्लिट अप हो रखी है ये जो लाइट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पाथ डिफरेंस डी ई एफ का होगा वो क्या होगा, ओड नंबर का मल्टीपल होगा हाफ the wavelength. मतलब ओड नंबर मतलब जैसे तीन हो गया, पाँच हो गया, अगले वाले की बात, इस, इस वाले की बात कर रहा हूँ मैं, तो वो कितना होगा, मान लो थ्री लैम्डा बाय टू। मतलब यहाँ पर हर एक लैम्डा के बाद अगली आपको एक तरह से क्या मिल रही है, डार्क फ्रिंज मिल रही है यहाँ पर। सो अगर पूरी पूरी लेंथ की अगर मैं बात करूँ, पूरी पूरी लेंथ की अगर मैं बात करूँगा यहाँ पर, तो पूरी लेंथ के हिसाब से भी आप इसमें निकाल सकते हो कितनी फ्रिंजेस निकली, वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो ये वाली लेंथ अगर आपसे कोई पूछेगा सिर्फ ये वाली, अगर मैं इसको, तो ये हो जाएगी थ्री लैम्डा बाय फोर, आधी थ्री लैम्डा बाय टू की। सो यहाँ पर ये जो है लैम्डा के बाद ये बना हमारा, ठीक है, तो इस तरीके से वही है यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के हिसाब से ये सब कुछ हमारा चल रहा है, राइट। समझ आ गया होगा आपको ये चीज़। तो इसके हेल्प से ही अब हम आगे चलते हैं। अब मैं आपको सबसे ज़्यादा क्रिटिकल या कह लो जिसमें सबसे ज़्यादा डाउट रहता है ना लोगों को, यहाँ तक सब समझ आते हैं, लेकिन एक जो सबसे इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ जो रट, रटते हैं लोग, वो क्या है कि path difference number of fringes का समझ में ही नहीं आता लोगों की, नंबर ऑफ फ्रिंजेस एन का क्या सीन है, वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही शानदार तरीका है बताने का, इसमें आपको समझ भी आएगा। देखो नंबर ऑफ फ्रिंजेस, अभी देखो टोटल पाथ डिफरेंस कितना हुआ एक तरह से, लैम्डा बाय टू यहाँ पर हुआ था और यहाँ पर भी, यहाँ कितना हुआ थ्री लैम्डा बाय टू। अगर आप जोड़ोगे तो कितना आ गया टू लैम्डा। कितनी नंबर फ्रिंजेस एक यहाँ बनी, एक यहाँ पर बनी, यानी कि जब दो, दो आपकी यहाँ पर फ्रिंजेस बनी हैं डार्क वाली, ठीक है, तो पाथ डिफरेंस टोटल कितना आ गया टू लैम्डा हुआ। अगर मान लो एन फ्रिंजेस आएगी तो टोटल पाथ डिफरेंस कितना होगा एन लैम्डा होगा। ये बात काफ़ी लोगों को समझ में नहीं, मैं नहीं कह रहा आपको ना समझ आती हो पहले, बट ये सबसे इम्पोर्टेंट बात थी जहाँ पर लोग गड़बड़ करते हैं। समझ आ गई मेरी बात, ठीक है। तो जनरलाइज्ड वे में अगर आप कोई भी पाथ डिफरेंस इसको मान लो ए बी बी सी किसी को भी बोल देंगे अगर हम लोग, तो हम लोग ए बी को एक पाथ डिफरेंस मान लेते एक हिस्से का, एक लाइन का इधर का, ठीक है, या इस डी ई को मान लो, चलो ठीक है। तो क्या बोलोगे आप, मैं यहाँ करता हूँ एक मिनट, अगर लेक्चर बढ़िया लगा तो प्लीज़ कमेंट कर देना और लाइक कर देना, सो that पता लगे कि समझ में भी आ रहा है नहीं आ रहा है। So D E plus E F generalised way में मैं कह रहा हूँ एन लैम्डा के बराबर होगा, और ये दोनों बराबर हैं, मान लेते हैं डी ई और ई एफ लगभग लगभग बराबर है क्योंकि एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बहुत छोटा है। सो ट्वाइस ऑफ डी ई बराबर एन लैम्डा, और ये जो डी ई की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी हमारी N lambda by two. Clear. अब ये एंगल थीटा है, अगर मैं इसमें कहूँ ये वाली लेंथ जो यहाँ से शुरू हुई है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ से लेके ये वाली लेंथ अप टू यहाँ तक एवरेज मान लेता हूँ मैं, कितनी लेंथ मान लेता हूँ मैं, ये एल मान लेता हूँ इसकी।
ये एक ट्रायंगल ही बनेगा यहाँ से, है ना, ये ट्रायंगल बन रहा है जिसका एंगल ये वाला कितना है, थीटा। ज़्यादा खिचड़ी तो नहीं हो रही है वैसे मुझे लगता है। ये वाली लेंथ डी मैंने निकाल दिया है एन लैम्डा बाई टू, यहाँ इसका ये सारा का सारा ये खेल है निकालने के लिए, ये लेंथ एल है। तो यहाँ से आप टेन थीटा को बहुत छोटा एंगल होता है, थीटा भी मान सकते हो, ये कितना हो जाएगा एन लैम्डा बाई टू। इसी का खेल है सारा का सारा। न्यूमेरिकल जो भी लोगों को गड़बड़ दिक्कत आती है वो इसी में आती है और कुछ भी नहीं है इसमें। क्लियर? एंड सबसे जो दिक्कत थी एन फ्रिंजेस बन रही है वही समझ में नहीं आता था क्या है, बस इसका खेल है सारा का सारा। अब OPTICAL FLAT को हम कंपैरेटर के रूप में, मतलब एक कंपेयर करने के लिए, स्लिप गेज का साइज़ निकालने तक के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग, ठीक है। कैसे उसको भी देखते हैं जी। सो OPTICAL FLAT as comparator, देखिए अब इसको समझने के लिए आपने मतलब क्या निकालना है वो बताता हूँ। मान लेते हैं कि एक हमारे पास स्लिप गेज है, इसकी हाइट मतलब इसकी लेंथ मान लेते हैं ये कितनी है, एल है, ठीक है। और एक हमारे पास है स्टैंडर्ड गेज सेम, ठीक है, और इसके ऊपर हमने क्या रख दिया है, OPTICAL FLAT रख दिया है इसे। अभी समझ में आएगा क्यों ऐसा करा है हमने, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। अब OPTICAL FLAT से हम लोग क्या निकालते हैं, साइज का डिफरेंस निकालेंगे। जो स्लिप गेज है और जो स्टैंडर्ड गेज है, इन दोनों के बीच की कितना चेंज है, इसको मान लेते हैं ये कितना है, डेल्टा एच है। अभी एक बात अगर आप ध्यान से देखो, अभी जो हमने पढ़ा है पाथ डिफरेंस, वो यही वाला तो पढ़ा है एक तरह से, यही लेंथ तो थी जो डी मैंने निकाली एक तरह से, या नहीं? मेरी बात समझ रहे होंगे आप इसको, ठीक है। वही है ये जिसको हमने कितना निकाला था, एन लैम्डा बाय टू निकाला था ये। क्लियर? यही है बस, और कुछ नहीं है। अब यहाँ पर बस मैं सिमिलर ट्रायंगल लगाने वाला हूँ, बहुत ही आसान है। देखो ये एल है तो ये भी एल है, हम्म? अब ये जो डेल्टा एच अगर मैं इसमें निकालूँगा, ठीक है, जितना ये मतलब ये डेल्टा एच जितना ये है, ये ये भी डेल्टा एच है, और इस इस दूरी को मैं मान लेता हूँ वाई मान लेता हूँ, गिवन होगी जो भी है। सो ये डेल्टा एच है तो ये भी डेल्टा एच होगा ना। अब देखना ज़रा, एक ये वाला ट्रायंगल लूँगा मैं जिसको मैंने येलो बनाया है और इसको मैं यहाँ पर मार्क भी कर दे रहा हूँ ऐसे, और एक मैं ये वाला ट्रायंगल ले रहा हूँ, सिमिलर है। N lambda by two divide by L equals to delta H upon Y. तो यहाँ से डेल्टा एच की वैल्यू आ जाएगी N lambda Y upon two L. बस यहाँ से हम निकाल देंगे। नंबर ऑफ फ्रिंजेस कितनी अपेयर हो रही है एक स्लिप गेज में, वो एन है, ठीक है। तो इस तरह के इसके अंदर खेल होता रहता है, लेकिन जो कि मुझे लगता है कि बहुत आसान है, कोई भी दिक्कत आपको इसमें नहीं आएगी टॉपिक में। एक और आईईएस में एक बार क्वेश्चन आया है, इसमें गेट में भी इसके ऊपर एक क्वेश्चन आया है, आईआईटी का भी एक ही क्वेश्चन है कि जब एंगल को आप बढ़ाते हो, थीटा को एंगल को अगर आप बढ़ाते रहोगे तो जो नंबर ऑफ फ्रिंजेस है वो भी याद रखना क्या करेगी, वो इंक्रीज करेगी, मतलब छोटी-छोटी बनने लगेगी नंबर ऑफ फ्रिंजेस, ठीक है, इस तरह से होती रहेगी, नंबर ऑफ फ्रिंजेस बढ़ जाएगी, कहने का मतलब ये है, ठीक है। ये कि ये भी कई बार क्वेश्चन आता है इसके अंदर। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर होने वाला है उसमें हम लोग इसके ऊपर जितने भी गेट में अभी तक न्यूमेरिकल आए, वैसे तो मुझे ऐसा लगता है कि अब आप क्वेश्चन करके देखिएगा आपको सारे के सारे क्वेश्चन हो जाएंगे आपसे। सारा का सारा खेल था इसमें एन लैम्डा बाय टू का, ठीक है। और ये जो चेंज इन हाइट जो डेल्टा एच हमने निकाला है, कितना चेंज आया है जो स्टैंड स्लिप गेजेस और जो स्टैंडर्ड गेज है उसके बीच में, वो डेल्टा एच हमने निकालना सीखना। इसके ऊपर क्वेश्चन गेट में आया है एक दो बार, ज़्यादा तो नहीं आता है इससे टॉपिक, लेकिन जब आता है तो बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल होता है। सो नेक्स्ट लेक्चर जो पार्ट थर्ड रहेगा उसमें हम इसमें न्यूमेरिकल्स करेंगे गेट के आए हुए, ओके। और कुछ जो कंपटीशन एग्ज़ाम में है, जो आरआरबी वगैरह में भी क्वेश्चंस आए हैं, उसको भी हम लोग करेंगे जो वाईसीटी की बुक से, ओके। सो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, धन्यवाद।